इधर कटनी जिला अस्पताल की बहुप्रतीक्षित मांग आखिरकार पूरी हो गई और जिला अस्पताल को अब ब्लड कंपोनेंट सेपरेटर मशीन मिल गई है। NSUI के राष्ट्रीय समन्वयक अंशु मिश्रा, समाज सेविका श्रेया रौनक खंडेलवाल की मेहनत कांग्रेस राज्यसभा सांसद विवेक तनखा की तरफ से स्वीकृत की सत्ताईस लाख पचास हजार की राशि के चलते जिला अस्पताल को यह मशीन मिल पाई है। NSUI के राष्ट्रीय समन्वयक दिव्यांशु अंशु मिश्रा ने बताया कि जहां चाह वहां राह और विवेक तनखा के अंदर काम करने की ललक है, सेवा करने की ललक है, तो उन्होंने ये काम कर दिखाया।
कटनी जिले की महत्वपूर्ण मांग आज पूरी हो गई है। कटनी जिले के जिला अस्पताल में ब्लड सेपरेटर मशीन आज NSUI के प्रयास से मिलने वाली है। यह मांग जबलपुर सांसद विवेक तनखा जी ने 27 लाख रुपए की राशि देकर यहां पर आ दी है। इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ NSUI के राष्ट्रीय समन्वयक दिव्यांशु अंशु मिश्रा हैं। दिव्यांशु जी, जिस प्रकार से आज आपकी मेहनत सफल हुई है, कितना टाइम लगा इस महत्वपूर्ण मांग को पूरी करवाने में?
देखिए, सर्वप्रथम तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ये अकेले मेरी की मेहनत नहीं थी। कटनी के सभी समाज सेवी संगठन, कई राजनीतिक संगठन, Katni blood donors and welfare society ने इस मांग को हमारे पास लेकर आया था। हमने इसको लेकर जनहित याचिका भी दायर करी थी। कुछ बहुत ज़्यादा विशेष उससे प्रभाव नहीं पड़ पाया, इसीलिए जनसेवा के पर्याय बन चुके पूरे भारत में आदरणीय विवेक तनखा जी से हमने आग्रह किया था। और हम आपको बताना चाहेंगे 24 घंटे के अंदर उन्होंने मांग स्वीकृत कर कर हमको इसका मांग पत्र की कॉपी भेज दी थी अपने पास। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जहाँ चाह वहाँ राह। माननीय विवेक तनखा जी के अंदर काम करने की ललक है, जनसेवा करने की ललक है, तो उन्होंने ये काम करके दिखाया। कटनी में भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं जो पूरे Madhya Pradesh के अध्यक्ष भी हैं भाजपा के, उनने भी एक साल से उनके पास पत्र जा रहे हैं। कटनी से मैं भारतीय जनता पार्टी के विधायक भी हैं, पूर्व मंत्री भी हैं, किसी ने इस मांग को पूरा नहीं किया, किसी के कान में जू नहीं रहेंगी। एक साल से जनता चिल्ला रही है, एक साल से समाज सेवी संगठन हम लोग सब चिल्ला रहे हैं, पर उन मजाल है कि उन्होंने एक पत्र भी इसके लिए लिखा हो या कोई कार्रवाई करी हो।
बहुत बहुत आपको बधाई इस महत्वपूर्ण मांग पूरी कराने के लिए। आप देख सकते हैं जिस प्रकार से कटनी जिले में कोरोना के समय ब्लड प्लाज्मा को करने के लिए लोगों को जबलपुर जाना पड़ता रहा, मेडिकल भागना पड़ता रहा, लेकिन अब NSUI और समाज सेवियों की पहल से अब आपके कटनी जिले में यह मशीन जिला अस्पताल में लगाई जा रही है। यश खरे, न्यूज़ 24 कटनी।